नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो फाइनली UPSSSC से नई नोटिस जूनियर असिस्टेंट 2019 के फाइनल रिजल्ट को लेकर के आ चुकी है और सभी चयनित अभ्यर्थियों को शुभकामनाएं। आपका जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है इसमें विभाग आवंटन को लेकर के भी उसमें सूचना दी गई है। साथ ही साथ आपके रिजल्ट में फ्रेश, प्रोविजनल और विद हेल्ड के भी कैंडिडेट हैं। कुछ रोल नंबर, कुछ अभ्यर्थियों का रोल नंबर प्रोविजनल और विद हेल्ड के साथ फाइनल रिजल्ट में जारी किया गया है। कितनी कट ऑफ गई है? आपका रिजल्ट जारी होने से पहले एक नोटिस और आई थी जो एक भर्ती है प्रूफ रीडर वाली 2016 की दो पदों के लिए। और फाइनली यहाँ पर जूनियर असिस्टेंट 2019 भर्ती का फाइनल रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर हो चुका है 1403 पदों के लिए। और इसमें ईडब्ल्यूएस को भी इस बार आरक्षण दिया गया था पहली बार इस भर्ती में। और आप यहाँ पर देखेंगे कि कनिष्ठ सहायक के एक पद पर मृतक आश्रित नियुक्ति प्रदान किए जाने के कारण अवशेष 1402 पदों के सापेक्ष अधियाचनकर्ता विभागों द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस श्रेणी के हेतु आरक्षित पदों की संख्या उपलब्ध कराई गई। तदनुसार अनारक्षित श्रेणी हेतु श्रेणी हेतु छः सौ इकसठ पद, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ अट्ठाईस, एससी के लिए दो सौ पचपन, अनुसूचित जनजाति के लिए उनतीस और ओबीसी वर्ग के लिए तीन सौ उनतीस पद निर्धारित हुए। और सिलेक्शन किस प्रकार से हुआ है? चौदह सौ दो पदों के सापेक्ष तेरह सौ इक्यासी पदों पर सिलेक्शन हुआ है, जिसमें अनारक्षित यूआर में छः सौ इक्यावन अभ्यर्थियों सेलेक्ट हुए हैं, ईडब्ल्यूएस में एक सौ छब्बीस, एससी में दो सौ इक्यावन, एसटी में उनतीस और ओबीसी में तीन सौ चौबीस का अंतिम चयन परिणाम उपश्रेणीवार नहीं नहीं अंतिम चयन परिणाम दिनांक तीन दस दो हज़ार बाईस को माननीय आयोग द्वारा अनुमोदित किया गया है तथा विकलांग श्रेणी के अंतर्गत उप श्रेणीवार वांछित अभ्यर्थी उपलब्ध न होने के कारण इक्कीस पद जो है यहाँ पर रिक्त रह गए हैं। अगर इसमें इक्कीस ऐड करेंगे तो चौदह सौ दो हो जाएगा तेरह सौ इक्यासी में। दृष्टिहीनता, कम दृष्टिहीनता में छः, बधिर और श्रवण शक्ति ह्रास में नौ, प्रमस्तिष्कीय प्रमस्त प्रमस्तिष्कीय अंगघात, उपचारिक कुष्ठ, बौनापन, एसिड आक्रमण पीड़ित, मांसपेशी दुष्पोषण सहित चलन क्रिया संबंधी निःशक्तता जीरो जीरो, स्वपरायणता, बौद्धिक निःशक्तता, विशिष्ट अधिगम निःशक्तता और मानसिक अस्वस्थता तीन एवं बहु निःशक्तता को अग्रणीत किया गया है। जो सीटें खाली रह गई हैं तो उन सीटों पर यहाँ पर रिजल्ट जारी नहीं हुआ है इक्कीस पदों पर। कनिष्ठ सहायक के उक्त अंतिम चयन परिणाम में क्षैतिज आरक्षण, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, भूतपूर्व सैनिक, विकलांग और महिला श्रेणी के अंतर्गत चयनित अभ्यर्थी अपनी मूल श्रेणी में समाहित हैं। भूतपूर्व सैनिक श्रेणी के विज्ञापित कुल अट्ठावन पदों के सापेक्ष छब्बीस भूतपूर्व सैनिक अभ्यर्थी ही उपलब्ध हो पाए हैं। शेष जो बत्तीस पद है उन पर मेरिट के अनुसार अन्य अभ्यर्थियों को चयनित किया गया है, मतलब सीटें खाली नहीं छोड़ी गई हैं। उक्त चयन परिणाम में पांच अभ्यर्थियों के अंतिम चयन परिणाम को माननीय आयोग द्वारा विदहेल्ड किया गया है क्योंकि इसमें कोर्ट का मैटर है।
पाँच विद हेल्ड किए गए अभ्यर्थियों का अंतिम चयन परिणाम माननीय आयोग के निर्णय के अधीन होगा। आयोग द्वारा एक सौ सत्तावन अभ्यर्थियों को औपबंधिक यानी प्रोविजनल रूप से अंतिम चयन परिणाम में सम्मिलित किया गया है। इन अभ्यर्थियों का अंतिम चयन परिणाम अभ्यर्थीगण द्वारा प्रस्तुत किए जाने वाले प्रपत्रों, प्रमाण पत्रों के परीक्षण के उपरांत, सत्यापन के उपरांत माननीय आयोग के निर्णय के अधीन होगा। कनिष्ठ सहायक पदों के सापेक्ष उक्त चयनित अभ्यर्थियों का विभागवार आवंटन यथासमय आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। उक्त चयन परिणाम माननीय उच्च न्यायालय में योजित रिट संख्या ये हो गया पंद्रह सात सौ सत्तासी आप टू थाउजेंड नाइनटीन संजय कुमार यादव तथा अन्य प्रति उत्तर प्रदेश राज्य तथा अन्य शासन द्वारा योजित विशेष विशेष अपील डी संख्या चार सौ पचहत्तर ऑफ टू थाउजेंड नाइनटीन तथा भविष्य में भविष्य में योजित होने वाली रिट याचिकाओं में माननीय उच्च न्यायालय द्वारा पारित होने वाले अंतिम निर्णय के अधीन होगा। प्रश्नगत विज्ञापन, अच्छा विद हेल्ड वाला हमारे साथ गलती से निकल गया मुंह से, उसमें माननीय आयोग के निर्णय के अधीन रखा गया है। बा-, बाकी जो कोर्ट के अधीन पूरी भर्ती है, ऐसा नहीं कि केवल कोर्ट की वजह से वहाँ पर किसी का विद हेल्ड किया गया है, तो थोड़ा सा उसको आप सुधार लीजिएगा प्लीज़, बोलने में वहाँ पर भूल हुई। प्रश्नगत विज्ञापन से संबंधित समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि कनिष्ठ सहायक पद की लिखित परीक्षा, टाइपिंग, शैक्षिक अर्हता, खिलाड़ी के अंक के आधार पर अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों का परिणाम नौ पृष्ठ पर है पूरा टोटल यहाँ पर। और एक पेज पर आप देखेंगे कट ऑफ भी है, दो पेज का नोटिस हो गया तो नौ प्लस टू प्लस वन मतलब टोटल यहाँ पे बारह पेज की आपकी ये पूरी नोटिस है रिजल्ट की। रिजल्ट इस प्रकार से है, आपको रोल नंबर अपना ढूंढना पड़ेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ रोल नंबर में प्रोविजनल लगा हुआ है। और ध्यान दीजिएगा, जिन जैसे कोई कोई अभ्यर्थी ओबीसी के हों, एससी के हों या फिर ईडब्ल्यूएस के हों, अगर आपका सिलेक्शन यूआर में हुआ होगा तो आप अपने कैटेगरी में रोल नंबर देखिएगा, साथ ही साथ यूआर की कैटेगरी में भी आप पहले रोल नंबर देख लीजिएगा। पूरा लिस्ट एक बार आप रोल नंबर अपना चेक कर लीजिएगा, विद हेल्ड वाले में भी जा करके एक बार देख लीजिएगा। ठीक है, अनुसूचित जाति की अलग है, ओबीसी का अलग है और अनुसूचित जनजाति का अलग है, ईडब्ल्यूएस का अलग है। यहाँ पर अनुसूचित जाति और ये हो गया आपका अनुसूचित जनजाति का, एसटी का हो गया। ये विद हेल्ड के पांच अभ्यर्थी हो गए, ओबीसी में दो, एससी में एक, ईडब्ल्यूएस में एक और यूआर में एक। अब यहाँ पर कट ऑफ देख लेते हैं। कट ऑफ हमने जितनी आपको बताई थी अनारक्षित के लिए 75.50 से लेकर के 76 के बीच में हमने आप सभी को बताया था, तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कट ऑफ उतनी ही गई है। अंतिम चयन चयनित अभ्यर्थी के कुल प्राप्तांक, ये लिखित परीक्षा वाला अलग है और ये जो लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट हो कैंडिडेट होते हैं उनकी उनकी डेट ऑफ बर्थ है। मतलब ये जो अंक मिला होगा इतना, हो सकता है किसी और भी अभ्यर्थी के हो, लेकिन उनका डेट ऑफ बर्थ अगर इसके बाद का होगा तो उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया होगा।
ईडब्ल्यूएस में देखिए यहाँ पर बहत्तर दशमलव सात तीन एक शून्य, एस सी में seventy point four nine three two, S T में sixty two point five six five nine और ओबीसी में seventy four point four one six four. ये गई है कट ऑफ कुल प्राप्तांक के आधार पर और ये रिटर्न वाला नंबर है। ये हो गया आपका ऊर्ध्वाधर लंबोत श्रेणी। क्षैतिज में अगर आप यहाँ पर देखेंगे भूतपूर्व सैनिक का forty six point one nine four two और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी का sixty three point four nine one two, मतलब सबसे कम यहाँ पर गया है भूतपूर्व सैनिक का। ये हो गया आपका दृष्टिहीनता वाला, ये बधिर और श्रवण शक्ति में ह्रास के लिए दिव्यांग के लिए अलग अलग यहाँ पर हो गया। और जहाँ पर अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है ये हो गया जहाँ पर इक्कीस सीटें खाली रह गई हैं और उन सीटों को अग्रणीत किया जा रहा है, मतलब उन सीटों पर किसी को सिलेक्शन नहीं दिया गया है। और बाकी इधर जो सीटें खाली रह गई हैं इन कैटेगरी में उन सीटों पर जो है आप देखेंगे एक जगह सीटें और कुछ खाली रह गई हैं तो उन सीटों पर जो है सेलेक्ट किए गए हैं अभ्यर्थी। तो यहाँ पर फीमेल की कोई अलग कट ऑफ नहीं बनी, हमने आपको बताया भी था कि फीमेल की कोई अलग कट ऑफ नहीं बनेगी। और इतना ही नहीं, क्षैतिज आरक्षण में फीमेल हो गए, फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन, तो इनको जो है अपने ऊर्ध्वाधर श्रेणी में समाहित मान लिया जाता है, यानी जो आपकी ये वाली श्रेणी है, दूसरी वाली श्रेणी। तो फाइनली आज जो है जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर हो गया और सभी चयनित अभ्यर्थियों को, भाइयों बहनों को, आप सभी को हमारी तरफ से शुभकामनाएं। और अनफॉर्चुनेटली जिनका सिलेक्शन नहीं हो सका आपको निराश नहीं होना चाहिए, बल्कि आपको आगे की तैयारी करनी चाहिए ताकि आपका भी सिलेक्शन बहुत जल्द हो, एक दिन आपका भी रोल नंबर इसी तरह से सिलेक्शन लिस्ट में हो। अब इसके बाद लोअर 2019 भर्ती के रिजल्ट का नंबर है और भर्ती पर जो है काम बहुत जल्द आयोग में स्टार्ट होने वाला है, या फिर कह लीजिए स्टार्ट होने जा रहा है। और हो सकता है कि इसी अक्टूबर के महीने में, अक्टूबर लास्ट तक या फिर बहुत लेट से लेट नवंबर के फर्स्ट वीक तक लोअर 2019 का रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।